नमस्कार, मैं डॉक्टर सुनीता। हम बात कर रहे हैं आज कार्य क्षमता के विकास की। कार्य क्षमता के विकास के लिए शक्ति की आवश्यकता है और शक्ति का सशक्त माध्यम है प्राण और प्राण का माध्यम है श्वास। तो हम लंबी गहरी दीर्घ श्वास के द्वारा अपनी कार्य क्षमता का विकास कर सकते हैं। इसका जो प्रोसेस है उसमें आपको लंबी गहरी श्वास लेनी है, धीरे धीरे मंद श्वास, श्वासों को होल्ड करना है क्षमता के अनुसार और साथ ही फिर श्वास को खाली करना है धीरे धीरे और लंग्स को पूरी तरीके से खाली कर देना है। इसके द्वारा आप ऊर्जा का तीन प्रकार नियोजन करते हैं। जब आप लंबी गहरी श्वास लेते हैं तो जो पेशियां आपके स्वतंत्र तंत्र में काम में आ रही हैं उन्हें पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन उपलब्ध हो रही है और साथ ही जब आप श्वासों को होल्ड कर रहे हैं तो इसमें आपके जो ऑक्सीजन है वो ब्लड को प्राप्त हो रही है और कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड से बाहर निकल रही है। पर्याप्त समय मिल रहा है इस प्रोसेस को और जब आप इस प्रोसेस को करेंगे तो आपकी कार्य क्षमता का विकास होगा और आप दिन भर एनर्जेटिक रहेंगे। धन्यवाद।